Hello guys, my name is Uddesh और स्वागत है आपका Box Of Wrestling में। यार आज का रॉ नहीं पूरा बॉम्ब था जो कि ब्लास्ट हुआ है। ऐसा Raw once in a life time में होता है बस एक बार। काफ़ी सारी चीज़ें हमें शो पर देखने के लिए मिली, जैसे कि ब्रॉक लेसनर का शॉकिंग रिटर्न हुआ, seth rollins यहाँ पर न्यू यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियन बन गए और रोमन रेंस भी शो पे थे, D generation x भी शो पे थे, ब्रे वाइट का रिटर्न भी इस शो में होने वाला था। तो काफ़ी सारी चीज़ें पहले से एडवर्टाइज थी। सो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं कि क्या क्या हुआ रॉ में। रॉ स्टार्ट होता है बैक स्टेज से, जहां D generation x के सब मेंबर होते हैं और अपने में मजाक करते रहते हैं और कुछ हार्ड वर्ड एब्यूज़ यूज़ करते रहते हैं वो लोग आपस में। तो ट्रिपल एच आके मना करते हैं सबको कि भाई ये हम टेलीविज़न पे हैं। और WWE raw का मेन ओपनिंग करते हैं Roman Reigns and the bloodline. Roman Reigns का आइकॉनिक लाइन आता है, Brooklyn acknowledge me. Roman Reigns बात करते हैं कि लास्ट स्मैकडाउन में जो हुआ वो अभी तक उसको नहीं भुला पाए। रोमन रेंस जे उसो का नाम लेते हैं और इसके पहले वो कुछ बोलते हैं, सैमी ज़ेन पहले ही उनको इंटरप्ट कर देते हैं और बोलते हैं माई ट्राइबल चीफ, मैं इस सिचुएशन को हैंडल करना चाहता हूँ। और भाई सैमी ज़ेन तो WWE के पास क्या गोल्ड है यार, कोई भी प्रोमो किसी भी चीज़ में इनको डाल दो फुल एंटरटेन कर देते हैं पूरे ऑडियंस को। सैमी ज़ेन जे उसो को बोलते हैं भाई तू हमेशा गुस्से में रहता है, थोड़ा कूल बन जा। तभी उनको इंटरप्ट करते हैं रिडल और चैलेंज करते हैं रोमन रेंस को मैच के लिए, लेकिन रोमन रेंस मना कर देते हैं मैच के लिए। रिडल फिर बोलते हैं अच्छा ठीक है रोमन रेंस, मैं तेरे साथ नहीं लेकिन तेरे किसी मेंबर्स के साथ तो लड़ सकता हूँ। रिडल फिर चैलेंज कर देते हैं सैमी ज़ेन को और ये मैच WWE में ऑफिशियल हो जाता है आज के रॉ के लिए। तो रॉ का ओपनिंग ही बहुत अच्छा हो हमें देखने को मिल गया था। नेक्स्ट ऑस्टिन थ्योरी और जॉनी गैरगानो के बीच मैच था। यहाँ पर फिनिशर के साथ जॉनी गैरगानो ईजिली मैच जीत जाते हैं। इसमें ज़्यादा कुछ मैच में उतना था नहीं, नॉर्मल सा सिंपल सा ये मैच था। नेक्स्ट चैड गेबल और रे मिस्टीरियो का मैच होने वाला था। ये मैच तो मिस्टीरियो जीत जाते हैं, लेकिन उसके बाद डोमिनिक रिंग में आते हैं और बोलते हैं कि मुझे मारो, अपने पापा से बोल रहे हैं भाई मारो मुझे मारो, वही वाला मीम यहाँ फॉलो हो रहा था। बट रे ऐसा करते नहीं है और फिर डोमिनिक पूरा जजमेंट डे अटैक कर देता है मिस्टीरियो पर। फिर उसके बाद जजमेंट डे अपना प्रोमो कट करता है। यहाँ वो मेंशन करते हैं कि कैसे उन्होंने एज को हराया एक्सट्रीम रूल्स में, और इसके साथ ही साथ फिन बैलर वार्निंग देते हैं एजे स्टाइल्स को कि भाई तू मेरी टीम में आ जाने वरना तेरे साथ कुछ भी हो सकता है। और एजे स्टाइल आते हैं वहाँ पर और ऐसा शो करते हैं कि नहीं भाई तू टेंशन क्यों ले रहा है, मैं तो तेरे साथ ही हूँ, मैं तेरे साथ आया तो मुझे फैमिली मिल जाएंगे, इतने सारे फ्रेंड्स मिल जाएंगे। और भाई एजे स्टाइल आते हैं और फिन बैलर से गले मिलते हैं। उस टाइम पे लगा भाई नहीं एजे स्टाइल इतने अच्छे से बात कर रहे हैं, फिन बैलर से कोई ना कोई तो चाल होगा भाई इसमें। और तुरंत ही एजे स्टाइल बोलते हैं भाई मैंने ये सब चीज़ जो भी कहा ये तेरे टीम के लिए नहीं बोला। तभी वहाँ पर लुक गैलोज और कार्ल एंडरसन का रिटर्न होता है, जिसका नाम है the team OC, WWE में the club के नाम से भी जानते हैं। वो आते ही अटैक कर देते हैं पूरे जजमेंट डे के ऊपर और बस बच बचा के कैसे ना कैसे जजमेंट डे वहाँ से निकल जाते हैं, भाग जाते हैं।
फिर इसके बाद रॉ में the Miz का बर्थडे सेलिब्रेशन होता है। यहाँ रिंग में केक और सब चीज़ें रहती हैं, लेकिन बर्थडे सेलिब्रेशन ख़राब करने आ जाते हैं डेक्स्टर, जो कि टेबल के नीचे छुपे रहते हैं और मिज को अपना सबमिशन लगाने की कोशिश करते हैं बाहर निकलते ही, लेकिन वहाँ से बच बचाकर कैसे ना कैसे भाग जाते हैं the Miz. उनको ये भी मतलब नहीं है कि भाई उनकी वाइफ मरी इस रिंग में, लेकिन वो बस वहाँ से बच बचा के निकल जाते हैं। और हाँ, ये पूरे चीज़ों के दौरान मरीज़ भी केक के ऊपर गिर जाती है, जो कि बहुत ज़्यादा फनी था। फिर the Miz back stage जाते हैं और D generation x से मिलते हैं और नेक्स्ट वीक के लिए एक मैच ऑफिशियल हो जाता है, जहां पर अगर the Miz जीते हैं तो डेक्स्टर WWE छोड़कर चल जाएंगे, लेकिन अगर the Miz हार गए तो डेक्स्टर को WWE एक कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेगी कि हाँ वो अब ऑफिशियली हमारे सुपरस्टार बन चुके हैं। इसके बाद ओमस का भी मैच था यहाँ पर, जिसमें ज़्यादा कुछ बताने के लिए है नहीं, ओमस एक मैच जीत जाते हैं। Next Bobby Lashley versus Seth Rollins का मैच था, जिसका वेट मैं सुबह से कर रहा था कि भाई शो पे सबसे बड़ा मैच मुझे यही लग रहा था। बॉबी आते हैं, वो बोलते हैं कि मैंने भाई बड़े बड़े सुपरस्टार्स को हराया, मैंने रोमन रेंस को हराया, मैंने ब्रॉक लेसनर को भी हराया। और जैसे ही वो बस ये वर्ड यूज़ करते हैं ना, उसी टाइम ब्रॉक लेसनर का थीम सॉन्ग प्ले होता है। मैं बता नहीं सकता कि भाई उस टाइम पे पूरे गूज़बम्प्स आ गए भाई कि लैशली और ब्रॉक लेसनर सामने सामने, अब क्या होने वाला है, ब्रॉक लेसनर का रिटर्न हो गया, एक शॉकिंग रिटर्न। और वो आते हैं रिंग में और बॉबी लैशली को एक F5 suplex city लगा देते हैं और इसके बाद अपने सबमिशन में भी होल्ड करते हैं और वहाँ से चल जाते हैं एकदम ईजिली। अब उसके बाद होने वाला था बॉबी लैशली का मैच, लेकिन इस हालत में भाई मैच तो हो नहीं सकता है, तो उनको सब रेफरी और बाकी जो टीम रहती है उनको लेके जाती है कि भाई चल तू बैक स्टेज चल, अब तो तेरा मैच हो नहीं सकता है। उसी टाइम seth rollins वहाँ पर आ जाते हैं और बोलते हैं क्या हुआ बॉबी, तुम तो फाइटिंग चैंपियन हो ना, तुम तो भाई एक सोल्जर हो, तुम रिंग छोड़ के कैसे जा सकते हो बिना मैच लड़े। ये सुनकर बॉबी लैशली वापस से रिंग में आते हैं और ये शायद उनकी सबसे बड़ी गलती होती है इस टाइम पे। जैसे मैच स्टार्ट होता है seth rollins तुरंत ही पेडिग्री लगा देते हैं, उसके बाद अपना एक सुपर किक भी लगा देते हैं। लैशली भी एक स्पीयर तो लगाते हैं, लेकिन वो seth rollins को पिन नहीं कर पाते क्योंकि उनकी हालत तो ऐसी खराब रहती है। उसके बाद बस seth rollins अपना एक सुपर किक लगाते हैं, स्टॉम्प लगाते हैं और 1 2 3 और seth rollins बन चुके हैं अपने न्यू और seth rollins बन चुके हैं अपने न्यू यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियन। भाई seth rollins को जाके ब्रॉक लेसनर के गले लग जाने चाहिए, सबसे ज़्यादा thank you Brock Lesnar को उनको बोलना चाहिए, क्योंकि इनडायरेक्टली ब्रॉक लेसनर ने उनकी बहुत ज़्यादा हेल्प कर दी है। और फिर बॉबी लैशली मैच के बाद चैलेंज कर देते हैं ब्रॉक लेसनर को नेक्स्ट रॉ के लिए। इतना सडन ये कमाल का WWE story line set कर देगी, किसी को भी वो आइडिया नहीं था। हाँ, ब्रॉक लेसनर रिटर्न जरूर करेंगे, ये थोड़ा कल भी रूमर्स आ रहा था, मैंने अपने वीडियो में भी मेंशन किया था कि मे बी ब्रॉक लेसनर हमें देखने को मिल सकते हैं रॉ पे, बट इतना जल्दी होगा ये किसी को आइडिया नहीं थी कि भाई मैच भी सेट हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट रॉ में क्या होता है। इसके बाद सैमी ज़ेन और रिडल का मैच स्टार्ट होने वाला रहता है। और हाँ, रोमन रेंस पहले ही शो से चल जाते हैं और ये बोलते हुए जाते हैं कि जे उसो ये तुम्हारी जिम्मेदारी है कि आज सैमी ज़ेन किसी भी हालत में मैच नहीं हारना चाहिए रिडल के अगेंस्ट। मैच स्टार्ट होता है, जे उसो कंटिन्यू सैमी ज़ेन की हेल्प तो करना चाहते हैं, लेकिन सैमी ज़ेन उनको मना कर देते हैं, लेकिन सैमी ज़ेन उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं और एट the end riddle को एडवांटेज मिल जाता है, वो अपना एक RKO लगा के मैच जीत जाते हैं सैमी ज़ेन के अगेंस्ट।
अब भाई स्मैकडाउन में क्या होगा, रोमन रेंस को तो जवाब देना होगा the Usos को। अब देखते हैं नेक्स्ट स्मैकडाउन में क्या होता है। भाई सब चीज़ के लिए WWE क्या हाइप बना रही है नेक्स्ट वीक के लिए। रॉ में इतनी सारी चीज़ें पहले से हाइप बन गया भाई ब्रॉक लेसनर के बाद, और स्मैकडाउन में भी क्या होगा कुछ पता नहीं है भाई, शो तो एकदम बवाल जाने वाला है। नेक्स्ट इसके बाद D generation x ring में आते हैं एंड प्रोमो कट करते हैं। ट्रिपल एच thanks करते हैं पूरे WWE universe को for the support and love, and show यहीं पर ख़त्म हो जाता है। यार सच में आज का रॉ देख के ये लगा ना भाई ये रॉ नहीं, ये तो भाई रेसलमेनिया है। आज सब चीज़ें शो पर एकदम मेन इवेंट जैसी लगी, बस ब्रे वाइट का रिटर्न नहीं था शो पे। एक्चुअली WWE ने ब्रे वाइट का एक वीडियो पैकेज भी चलाया था, जिस वीडियो का उतना समझ मतलब तो नहीं समझ आया। उसमें ब्रे वाइट वैसे ही अपना मास्क पहने रखते हैं और बस यही बोलते हैं let me in. Bray Wyatt का अगर ऐसे कोई सेगमेंट होता है इन रिंग में तो काफ़ी ज़्यादा और मज़ा आ जाता। और नेक्स्ट रॉ में WWE ने अलायस का रिटर्न भी बुक किया है। ट्रिपल एच को आगे कोई सैल्यूट कर दो यार, क्या रॉ था आज का, मज़ा आ गया देख के। सो फ्रेंड्स आज का वीडियो यहीं तक था। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, हम ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे। सो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में जल्दी। Good bye.